कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता एवं gwalior चंबल संभाग के चुनाव प्रभारी सुरेंद्र राजपूत हमारे साथ मौजूद हैं। सर, कल पीएम का विजिट है gwalior में, सिंधिया स्कूल आएंगे, किस तरीके से देखते हैं पीएम के दौरे को?
भाई, प्रधानमंत्री जी बच्चों से बात करने आ रहे हैं, सिंधिया स्कूल में आ रहे हैं, देश के भविष्य की बात करें, अभिजात्य बच्चों के साथ बात कर रहे हैं, हम तो स्वागत करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ हम प्रधानमंत्री जी ये भी कहेंगे कि मध्य प्रदेश के किसी सरकारी स्कूल में भी चले जाइए, जाकर के देखिए वहाँ कि चौदह हजार से ज़्यादा बालिकाओं के स्कूल में शौचालय नहीं है, ज़रा उनके शौचालय ठीक करवा दीजिए। आपकी तो एक बड़ी योजना थी, हर घर शौचालय, यहाँ स्कूल तक में शौचालय नहीं है। अभिजात्य वर्ग के बच्चों की बात करने के साथ साथ आप श्योपुर की उन अबोध आदिवासी बालिकाओं की भी बात कर लीजिए जो दुराचार की पीड़ित हैं, उन सारे शिक्षकों की भी बात कर लीजिए जो आज की डेट में जिनके पद खाली पड़े हैं सड़सठ हज़ार से ज़्यादा। सरकारी स्कूल के बच्चों को, गरीब के बच्चों को भी तो पढ़ने का उतना ही हक है जितना सिंधिया के स्कूल के बच्चों को पढ़ने का हक है। आप उनको समझाइए, उनको बढ़ाइए, उसका स्वागत, लेकिन गरीब के बच्चे को भी उनका हक दीजिए, बराबर का हक दीजिए। आप यहाँ आए हैं, हम आपको अभिनंदन करने के साथ साथ ये भी पूछना चाह रहे हैं कि क्या आप रानी लक्ष्मीबाई की समाधि पर भी जाएंगे या कोई आपके ऊपर विवशता है, मजबूरी है, कोई रोक रहा है आपको? अमर शहीद अमर वीरांगना झांसी रानी की समाधि पर भी तो आपको जाना चाहिए। प्रधानमंत्री जी, आपको जो बच्चे माल न्यूट्रिशन का शिकार हैं उनसे भी तो आपको बात करनी चाहिए, उनसे भी तो पूछना चाहिए, बच्चों शिवराज सरकार में तुम्हारे तुम बौने क्यों रह गए हो? और ये मेरी रिपोर्ट नहीं है, सरकार की रिपोर्ट है। कुपोषण क्यों है, दुराचार क्यों है इन बच्चों के साथ, सरकारी स्कूल में पढ़ाई क्यों नहीं हो रही है? सिंधिया स्कूल को अपना भाषण दीजिए, लेकिन सरकारी स्कूल की वो देखिए प्रधानमंत्री जी।
आखिरकार कांग्रेस क्यों चाहती है कि वीरांगना की समाधि पर पीएम जाएं?
ये कांग्रेस का प्रश्न नहीं है, देश का प्रश्न है। भारतीय जनता पार्टी के लोगों की स्वतंत्रता संग्राम में तो कोई न तो रुचि थी, न ही कोई आदमी दिन का गया हुआ था। कम से कम अमर शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करना तो प्रधानमंत्री का नैतिक दायित्व भी है, धर्म भी है और कर्तव्य भी है। क्या ये gwalior का अपमान नहीं होगा कि अगर प्रधानमंत्री जी अमर शहीद और वीरांगना रानी झांसी की समाधि पर नहीं जाएंगे? क्या मांग लेंगी रानी झांसी आपसे?
आशीर्वाद ही दे देंगी कुछ थोड़ा बहुत। आपको जाना चाहिए वहाँ, अगर आप नहीं जाएंगे तो कहीं ना कहीं आप देश के अमर शहीदों के प्रति अपमान करेंगे।
कांग्रेस की दूसरी लिस्ट आई है तो आ, कैसे देखते हैं आप इसको? बीजेपी की अभी तक पांचवी लिस्ट में भी इतने प्रत्याशी घोषित नहीं हुए हैं।
हमने तो चार दिन में दो सौ उनतालीस प्रत्याशी घोषित कर दिए, जिसमें लगभग निन्यानवे प्रत्याशी जो हैं हमारे वो पचास साल से कम की उम्र के हैं। एक सौ बहत्तर प्रत्याशी के आसपास जो हैं वो साठ साल की उम्र से कम हैं। तीस से ज़्यादा महिलाएं हैं, बासठ पिछड़े समाज के लोग हैं और सब के सब कांग्रेसी हैं। पहली बार बगैर किसी गुटबाजी के हुआ है। पहली बार जो है जीत एक बहुत बड़ा जो है निर्णायक है। पहली बार हुआ है कि आज की डेट में हमारे प्रत्याशियों से जनता खुश है, इंतज़ार कर रही है सत्रह तारीख का। तो ये तो एक बड़ी हमने आ, काम किया है। भारतीय जनता पार्टी बताए अब तक सिर्फ एक सौ छत्तीस हुए ना उनके, एक सौ छत्तीस ही घोषित क्यों कर पाई, हमने तो समय से कर दिए।
तो ये थे हमारे साथ राष्ट्रीय प्रवक्ता कांग्रेस के सुरेंद्र राजपूत। इनका साफ तौर पर कहना है कि पीएम जब gwalior आ रहे हैं तो वीरांगना रानी लक्ष्मीबाई की समाधि स्थल पर भी मत्था टेकने जाए। gwalior से Dharmendra Sharma, TV nine digital, Madhya Pradesh.